कैसे हैं दोस्तों जैसे का आपको देखने हैं पास एक बोर्ड है, जिसे हम कंबाइन बोर्ड बोलते हैं या फिर कंबाइन जैक्शन बॉक्स बोल सकते हैं जिसमें एक 15 सौकेट है, एक स्यूच है और इसके साथ इंडिगेटर ज्याँस तो में पॉइंट आपको यहाँ पर और आई बटन में फिटे देएंगे लेकिन यहाँ परिंपोर्टन क्या है, इंडिगेटर यहांस तो इंडिकेटर है, इंडिकेटर इंपोर्टन है ठीक है तो दो तरीके से कर सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे कनेक्शन होता है बहुत सिंपल बहुत आसानी साथ समझ जाएंगे ठीक इसको उपन करते हैं और यह दस एंपिया 240 बोल्ट पर चलता है ठीक है विक्तम पैपिंग है अदी देखते हैं कुछ ऐसा लग रहा है बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी है यहां पर गोल्ड मिडल की बैजिंग आपको मिल जाती है उस तो हमने स्कूर निकाल लिए इसको उपन करते हैं यहां इसका बैक साइड ठीक है देख सकते हैं यहां पर यह एन है यह एल है और यह आर्थ तो आप जाते हैं ओसुच के दो पॉ він्ट ठीक है मारा इंडिककेटर है जिसके दो वायर है एक वायर यह यह भी ओनेंचेन में connection कर लेना है और अर्थीं का connection कर सकते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पर में इंपोर्टेंट आपको indicator आपको indicator कैसे रखना है यानि कि जब आप इसमें supply दें तो indicator आपको on हो यानि कि permanent on रहे या फिर आप यह चाहते हैं कि जैसे हम switch को on करें तबान हो और जैसे आफ करें तबाफ तो यह हमार पास phase wire जो की red wire है और सबसे पहले हम its का connection करेंगे switch के निचले वाले प्वाइर करेंगे यह video है फेज वायर कर दिया है आप हम करते हैं नूटरल के लिए हमारे पास गृरीन वायर है इसको हम उन उभी स्रीं्ज वाइं हो और जब आफ करें तब आफ हो तो इसके लिए क्या करेंगे एक एक point को हम यहां पर लगाएंगे, यहां पर अपर वाले point पर. क्योंकि supply यहां पर आएगे , तो जब हमande को ON करेंगे तब इसमेश्ema चाहएगी जिससे Iרב on होगा और एक neutral point यहां पर लगा देंगे, घ्क है एक point को हम ऊपर लगाएंगे। जैसे हम switch को on करेंगे तब यह on होगा अगर हमें directly रखना है यानिकि indicator को directly रखना है कि चाहे हम बंद करें या फिर ऊफ करें उसके लिए हम क्या करेंगे इस वाले point को हम यहाँ पर लगाएंगे नीचे वाले point पर ठीक है नीचे वाले point पर लगाएंगे तो हमाई indicator पर्मेनेंट जलता रहेगा जब इसमें सपलाई ऐएगे ठीक है और हम चाहते हैं कि जब हम स्विश मौन करें तो यहां पर लगाएंगे ठीक है तोस्तों हमने इसको भी लगा दिया तो हमारा जो connection वो complete हो गया सबसे परले हम face लिया switch के निचले वले point पर उसको हमने neutral लिया फिर हमने अर्थिन लिया ठीक है उसको हमने switch से socket कर दिया और यहीं इस indicator के एक point हमने उपर लगा दिया और दूसरो point हमने neutral में दे दिया switch को on करेंगे तो हमारा indicator on होगा जब off करेंगे तो हमारा indicator भी off हो जाएगा ठीक है इस तरह हमने इसमें connection किया है उसके लिए हमने यहाँ पर उपर वाले point पर indicator के point दिया हुए अगर हमें direct लगना है तो इसको हम यहाँ पर दे देंगे तो चलिए इसको चिक करते हैं तो उस्तो हमने screw यहाँ लगा दिया और इसको हमने wire को निकाल लिए ठीक है अब इसे हम चिक करते हैं कि यह वाकई काम करता है जो हमने connection सही है या फिर नहीं ठीक है पर एक्षेंचन बूड है हमें wire को लगाते हैं connection कर दिया और यह हमार पस बल फोल्डर है ठीक है तो इसको हम लगाएंगे यहाँ पर पहले off करते हैं ने लगा दिया यहां switch को on करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर light आ चुकी है लाइट को बंद करते हैं आप देख सकते हैं यहां पर light जल रही है यहां पर light नहीं जल रही आप देख सकते हैं यहां पर indicator जल रहा है आपने wire को लगा दिये लेकिन यहां पर नहीं जल रही जैसे हम switch को on करते हैं तो आप देख सकते हमारा indicator भी जल गया है हमारा बल भी जल इंडिकेटर भी हो, इंडिकेटर को आप डायरेकली भी कर सकते हैं, जैसे यह स्वीच है, जैसे इस बोर्ड में हैं, तो आप डायरेकली भी on इसे रख सकते हैं, और जब आप इसे on-off करेंगे स्वीच को, तब यह on-off नहीं होगा आपका इंडिकेटर, और यहाँ पर हमने क् है कि हम स्वीश के साथ की Bacon अजय से स्वीश को सब्सक्राइब कमेश कना क्या啊